Arduino के इस प्रोग्राम में वेलकम है, मैं हूं DurgeshSir और मैं बताने वाला हूं आपको Arduino के बारे में। और Arduino programming का ये हमारा data type का लेक्चर है। अगर आप Arduino के बारे में बिल्कुल ना जानते हो, शुरुआत से जानना चाहते हो, उनमें ये फंक्शंस बाय डिफ़ॉल्ट आते रहते हैं। क्यों आते हैं, क्या है ये फंक्शन, इन फंक्शन का यूज़ क्या है, ये जानना हो तो पिछले लेक्चर को जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब न किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो मैं एक Arduino की आईडी आपके सामने फिर से खोलता हूँ। मेरे पास Arduino की आईडी है, यहाँ पे आईडी मैंने ओपन कर लिया है। अब Arduino मैंने लगा भी लिया है कंप्यूटर में। अब मैं वीडियो में आपको कैसे दिखाऊं, Arduino लगा हुआ है, कनेक्ट है। अगर कनेक्ट होगा तो Arduino यहाँ पे आईडीई में ज़रूर शो करेगा। तो हम चलते हैं और आईडी खुल रही है, यहाँ पे आईडी खोलते हैं, फिर हम data type के बारे में देखेंगे। तो यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे देख रहा है सेलेक्ट बोर्ड, यानी अगर आपने बोर्ड लगाया है ना तो उसको सेलेक्ट करिए। तो मैं बोर्ड यहाँ पे लगाया हूँ और मेरा बोर्ड जो है ना टूल्स में लोड कर रहा है, थोड़ा दो मिनट लगेगा लोड होने में। ये प्रोग्राम हमारा लोड हो गया आ गया है। टूल्स में चलते हैं और बोर्ड में चलते हैं और एवीआर बोर्ड हम यहाँ पे, मेरे पास Arduino UNO है, वो हमने यहाँ पे ले लिया है। और यहाँ पे पोर्ट बताना होता है कि ये कॉम फोर पे चलेगा, ये पोर्ट हमने बता दिया है। ये आप प्रोग्राम देख रहे होंगे, प्रोग्राम जैसे ही Arduino की आईडी मैंने खोली है तो ये जो है आपको फंक्शन पहले ही आ रहे हैं, इनका डिस्क्रिप्शन और इनको बाकायदा मैंने पिछले लेक्चर में, आप Arduino के लेक्चर में इसी चैनल पे आप देख सकते हैं। अब मैं बताने वाला हूं आपको data type के बारे में। Data type क्या होता है, A B O U T about D A T A data type by DurgeshSir, data type by DurgeshSir. अब हमको data type जानना है, data type के बारे में जानना है कि क्या होता है, data type कैसे काम करता है। फिलहाल कंप्यूटर को किस तरह का डेटा आप दे रहे हैं, ये टाइप हमको कंप्यूटर को बताना होता है। यानी कि कंप्यूटर में कैसा आप डेटा इनपुट कर रहे हैं। कैसा डेटा का मतलब कि डेटा क्या वो बिना नंबर का है, डेटा क्या वो बिना दशमलव का है, क्या वो डेटा अल्फाबेट वगैरह कैरेक्टर वगैरह तो नहीं है, क्या वो डेटा दशमलव में तो नहीं है, क्या वो डेटा वर्ड तो नहीं है, है ना। ये हमको सारा डेटा अलग अलग टाइप बताना होता है। अब इसको बताने के लिए हमारे पास Embedded C में, यानी Arduino के जो कि हम प्रोग्रामिंग कर रहे हैं Embedded C पे, ये Embedded C में पहले से ही कीवर्ड के थ्रू डिफाइन है। यानी कई सारे data type यहाँ पे pre defined data type, primitive data type बना के रखे हुए हैं जो कि पहले से ही डिफाइंड है, उन्हीं का इस्तेमाल हमको करना है। अब data type में हम देखते हैं कौन कौन से data type हैं। पहले हम समझते हैं data type कहते किसको है। तो यूज क्या data type का, तो सपोज मैं स्टार्ट कर लेता हूं पहले Arduino की प्रोग्रामिंग को। तो यहाँ पे मैं स्टार्ट करता हूँ, तो क्योंकि मुझे आउटपुट चाहिए यहाँ पे, यानी कि सीरियल मॉनिटर पे आउटपुट चाहिए। ये मेरा सीरियल मॉनिटर आपके सामने खुल के आ गया है। ये बाउड यहाँ पे दिखा रहा है 9600, ये बाउड रेट है। आप जो बाउड रेट लेना चाहें डिफाइन कर दें। अब ये बाउड रेट मुझे बताना पड़ेगा यहाँ पे कि किस सीरियल मॉनिटर पे किस से डेटा रेट से आपको डेटा दिखाना है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा S E R I A L dot begin, serial dot begin. यहाँ पे 9600 पे मुझे दिखाना है। अगर आप ये नहीं लिखते हैं तो ये मॉनिटर पे आउटपुट आपको नहीं देगा। अब क्या करना है, मैं डेटा टाइप बताने वाला हूँ, डेटा टाइप में क्या होता है। तो देखिए, एक मैं डेटा टाइप लेता हूँ C H A R char. Char अब क्या है ना कि इस डेटा टाइप से, इस कीवर्ड से हम एक वेरिएबल बनाएंगे वी ए आर। ये वैर नाम जो मैंने लिया है ना, ये कुछ में कुछ भी आप लिख सकते हैं, इसका नाम वैर, DurgeshSir, इम्पल्स, कुछ भी लिख सकते हैं। इस वैर में मैंने कैरेक्टर टाइप का है, कैरेक्टर हमेशा सिंगल कोट के अंदर होता है, मैंने लिखा है ए। क्या लिखा है? ए। अब क्या है, इसे मुझे प्रिंट करा लेना है मॉनिटर के ऊपर। तो मैं यहाँ पे मॉनिटर को कॉल करूंगा serial dot print, serial dot print. अब ये क्या करेगा, मॉनिटर पे प्रिंट कर देगा। अब मैं क्या करूंगा, तो वैर को प्रिंट करा लूंगा। ध्यान से देखते रहिएगा, बने रहिए लास्ट तक और सीखते रहिए embedded C with DurgeshSir. अब देखिए क्या है ना, कुछ प्रॉब्लम है, देखते हैं क्या रहा, सेमी कॉलन कहीं पे मिसिंग है, जो कि इस लाइन पे मिसिंग है। सेमी कॉलन नहीं लगाते हैं तो लाइन टर्मिनेट नहीं होगी। अब फिर कंपाइल करते हैं स्केच को और यहाँ पे देखते हैं कंपाइलेशन का डन, डन कंपाइलेशन आ गया है। इसको आप रन करा दीजिए। यहाँ पे ये रन हो रहा है। अब आप आउटपुट देखेंगे, यहाँ पे कंपाइलेशन डन हो चुका है। अब यहाँ पे आउटपुट में चल के देखेंगे सीरियल मॉनिटर में, तो यहाँ पे दिखा रहा है ए, ए प्रिंट हो रहा है, ए प्रिंट हो रहा है, यहाँ पे ए प्रिंट हुआ है। अगर इसको मैं दोबारा से रन कराऊँ तो आप एक बार और ए इसमें पाएंगे, यहाँ पे ए एक बार और प्रिंट कर देगा। तो अभी चेक हो रहा है एंड अगेन जो है आप इसे रन कराइए, देखिए एक बार और ए प्रिंट कर दिया। अभी क्या करना है, लाइन चेंज कर लेना है, न्यू लाइन है तो हम प्रिंट एल एन का इस्तेमाल करेंगे। फिर से आप प्रिंट एल एन करिए, S E R I A L dot print, और अगेन आप प्रिंट कराइए वैर को। मैं वैर को दोबारा से प्रिंट करा रहा हूँ और यहाँ पे इसको छोड़ दो, ब्लैंक छोड़ दो आप, डबल कोट लगा के। ये स्पेस सपोज, सपोज कर लो ये स्पेस है, यहाँ कंपाइल करते हैं एंड रन कराइए। ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए मैं आउटपुट दिखा रहा हूँ, लोड होने दीजिए। यहाँ पे ए आपका आ रहा है, न्यू लाइन और no line ending, carriage return, both new line. यहाँ पे न्यू लाइन सेलेक्टेड है, यहाँ पे ए हमारे पास आ रहा है, ऐसे समझते हैं। अब क्या है ना कि मैं ए की जगह ये कैर लिखा हुआ है, कैरेक्टर डालना है, मैं यहाँ पे नंबर भी लिख दूं तो भी ये ए ही प्रिंट करेगा, क्योंकि ए की एस्काई होती है 65, ए की एस्काई होती है 65। देखना ए 4 टाइम हो जाएगा, ए यहाँ पे 4 टाइम हो जाएगा, एक टाइम और चलेगा और ये क्या हो जाएगा, ये यहाँ पे आ रहा आउटपुट, ये कैपिटल ए यहाँ पे आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, ये ए एक बार और आ चुका है। तो हमने क्या किया, हमने यहाँ पे पैंसठ दिया, दिया क्या हमने, पैंसठ, सिक्सटी फाइव नंबर दिया, और हमने कंपाइलर को बता दिया कि ऐसा इसको किस फॉर्मेट में प्रिंट करना है वायर को, तो वायर को प्रिंट करना है कैरेक्टर फॉर्मेट में। तो हमने पैंसठ प्रिंट कराया और ये क्या प्रिंट कर गया, ये प्रिंट कर गया क्या, तो ये प्रिंट कर गया ए, कैपिटल ए। अगर मैं यहाँ पे आता हूँ और इसको मैं इंट टाइप बना लेता हूँ, इंट वायर का नाम कुछ भी रख सकते हैं, तो मैंने लिखा है I int I equals to और मैंने लिखा है 65। क्या लिखा है, आई इक्वल्स टू 65। और आपने क्या करना है, अब आई को प्रिंट कराना है, तो वायर के साथ साथ मैं आई को प्रिंट कराता हूं। तो यहाँ पे आएंगे सीरियल डॉट बिगन पे और मैं इसे कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ सीरियल डॉट बिगन पे या प्रिंट पे, और यहाँ पे आप आई को प्रिंट कराएं। तो ये आई को जब आप प्रिंट कराएंगे आई, तो यहाँ पे आप आउटपुट क्या पाएंगे देखते हैं। तो अब ये आई को नंबर ट्रीट करेगा, आई को यहाँ पे रन कराइए और ए के बाद से आपको 65 प्रिंट हुआ दिखाई देगा। तो यहाँ पे कंपाइल हो रहा है, अपलोड हो रहा है Arduino पे, ये देखिए 65 आ रहा है। अगर मैं आई में data type दूसरा देता हूं, यानी मैं आई में कैपिटल ए देता हूं, आई में कैपिटल ए देता हूं, यानी अब 65 के बाद से मुझे कैपिटल ए प्रिंट कराना है, ये आई में कैपिटल ए, मैं इसको कमेंट बना देता हूं, ये कमेंट बन गया, ये भी कमेंट बन जाए। आई प्रिंट कराना, आई में क्या है, आई में ए है, लेकिन ये ए नहीं प्रिंट करेगा, ये अगेन 65 प्रिंट करेगा, ये अगेन 65 प्रिंट करेगा, क्योंकि हमने कंपाइलर को कहा है कि तुमको क्या प्रिंट करना है, तुमको दिया भले है मैंने ए, लेकिन तुम क्या करो, तो तुम आई में इंटीजर डाल दो। ये देखो दोबारा आपने 65 देखने को मिलेगा। अगर इसी को मैं यहाँ पे कैर लिख दूं, क्या लिख दूं, C H A R char, और यहाँ पे मैं लिखूं वही ऊपर वाला प्रोसेस, कैर लिखा है, ऊपर वाला प्रोसेस आप देखिए यहाँ पे कैर लिखा है और कैर में हमने क्या डाला है, एक नंबर डाला है, लेकिन वो उसको भी क्या कर रहा है, कैर में बदल रहा है। तो data type का मतलब है कि आप किस तरह का data type कंपाइलर को दे रहे हो, यानी C program, embedded C program को, Arduino को किस तरह का डेटा दोगे, वही होता है आपका data type. बने रहे हमारे साथ अगले लेक्चर में अगले data types के बारे में जानने के लिए। Thanks for watching, bye bye.